जग्रवाती तूफान यस से हुए नुकसान का अंकलन करने के लिए प्रधान मंतरी नरीद मोधी की समिक्षा बैठक में मुखी मंतरी मम्ता बेनरजी के शामिल नहीं होने का मामला तूल पकड़ रहा है। लेकिन काफी इंतिजार की बाद मुझे उन से मिलने दिया गया। लेकिन रोसाना होने वाली मौतों के आकरों ने अब भी चिंता बढ़ा रखी है। वीते दिन देश में 1,65,186 लोगों में कोरोना की पुष्टी हुई नए संक्रमितों का यांकरा पिछले 47 दिनों में सबसे कम। इससे पहले 12 अप्रेल को 1,60,854 ने मरीज मिले थे। दुनिया भर में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे वीते दिन दुनिया में 5,2,679 लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव। इस दौरान 11,897 लोगों की मौत सबसे जादा मामले और मौते भारत में रिकॉर्ड की गई। मंद्रिप्रदेश में कुरोना अफ काबू में आ रहा तीसरी लहर के आश्रंका की वज़े से शिवराज सरकार ने एक जून से दीरे दीरे अनलॉक करने की तयारी कर ली इसके लिए ग्रय मंत्री डॉक्टर नरूता मिश्रा के देख्षिता में मंत्रियों के सम्मूहों ने अनलॉक को लेकर सरकार से सफारिशे की स्कूल, कॉलेज और कोचिंग सेंटर खोलने के लिए भी मंत्री सम्मूह का गठन किया ये जल्दी ही बैचा कर अपनी सफारिशे सरकार को भीज़ेगा भारते क्रिकेट कंट्रोल बोड ने आज हुई स्पेशल जनरल मीटिंग में आईपेल 2021 किसके बचे हुए एक्टिस मैचों को UAE में कराने के फैसले पर मुहर लगाई बोड ने कहा इसके लिए सितंबर अक्टूबर विंडो को ही ध्यान में रखा जाएगा UAE में भी अपने तीन ग्राउंड अबुधादी, शार जहां और दुबई में आईपेल के मैच कराने को लेकर खुश है मशूर फिल्मका रयान स्टिफंकर शनिवार सुबह निधन हुआ, रयान का निधन कोरोना वारिस के कारण हुआ, रयान पहले करण जोर के प्रडक्शन हाउस से बी जुड़े थे रियान द्वारा प्रोड्यूस की गई आकरी फिल्म क्यारा अडवानी स्टार अर इंदू की जवानी थी इसके लावा उनों में कई टैलेंटेड एक्ट्रिसेस को लिकर एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी दक्षिन फश्य मांसून केरल तमलाडू के बलकुल करीब पहुंचुका मांसून की उत्री सीमा इस समय कोमो रिन सागर में तटों से करीब 100 किलोमीटर की दूरी पर अब इसके कभी भी दस्तक देने के आसार केवल मानगो के पूरा होने का इंतिसार